दोस्तों, आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है HFCL, Himachal futuristic company limited. जी हाँ, एक समय पे इसका भाव पच्चीस सौ रुपए के आसपास में हुआ करता था, आज ये कंपनी सौ रुपए के आसपास में मिल रही है। क्या हमें इसमें निवेश करना चाहिए? क्यों निवेश करना चाहिए? सबसे पहले किसी भी कंपनी के बारे में अगर निवेश करना है तो उसके बारे में बहुत सारी स्टडी बहुत जरूरी है। आपको पता होना चाहिए क्या ऑर्डर बुक है, क्या न्यूज है, क्या वो स्टॉक वाकई पॉजिटिव चर्चा में है या नेगेटिव चर्चा में। इसके लिए मैं अपनी फाइल्स की एप्लीकेशन को यूज करता हूं, जहां पे मुझे एक झटके में उस पर्टिकुलर शेयर के बारे में सारी न्यूज नए से लेकर पुरानी सब पता लग जाती है। हाल फिलहाल अगर न्यूज की बात करते हैं तो hfcl को बीएसएनएल से एक ऑर्डर मिला जो first made in India backhauling solution provider रहने वाला है। उसके बाद में hfcl को एक ऑर्डर मिला 141 करोड़ का, छह दिन पुरानी न्यूज है। उससे पहले रिजल्ट आया, उसके बाद कंसोलिडेटेड प्रॉफिट 822 मिलियन वर्सेस 961 के थोड़ा सा कमाया। hfcl को ऑर्डर्स मिला 6.23 बिलियन रुपीस का चार हफ्ते पहले। उससे पहले कंपनी को ऑर्डर मिला वन ग्यारह सौ सत्ताईस करोड़ का सात हफ्ते पहले। उससे पहले company becomes the first Indian company to design 5G FWA products in India, आठ हफ्ते पुरानी न्यूज है। Company introduces indigenous 5G fixed wireless access products. एक और चीज बता देता हूं, ये कंपनी अभी से 6G की प्लानिंग कर रही है। Telecom हिंदुस्तान में इतना इंपॉर्टेंट क्यों है दोस्तों? हमारे यहाँ पे कितने यूजर्स हैं Telecom, इसके लिए चलते हैं गूगल पे, ताकि मैं समझ में आए कि हम किस देश में हैं और Telecom का भविष्य क्या है। दोस्तों ये FYERS की एप्लीकेशन है, आप इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में पा सकते हैं, बिल्कुल फ्री एप्लीकेशन है। आपके पास एनालिसिस करने के लिए, ट्रेड करने के लिए एक सही प्लेटफॉर्म होना बहुत जरूरी है। तो I think this is one of the platform. आपको अकाउंट खोलना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में। चलते हैं hfcl की पूरी डिटेल एनालिसिस में, देखते हैं गूगल पे क्या इंफॉर्मेशन हमारे लिए और क्या हमें इस स्टॉक में निवेश करना चाहिए। इस वीडियो में पूरा देखने की कोशिश करेंगे, बट आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को एक लाइक तो बनता है। इस वीडियो का लाइक रहेगा दस हजार लाइक्स का, और वीडियो को शेयर करेंगे ज्यादा से ज्यादा, और साथ में वीडियो को डाउनलोड करके रख लीजिए ताकि अगर आपको बाद में देखना हो तो आपको वीडियो अवेलेबल हमेशा से हो। दोस्तों गूगल से पूछा हमने कि हमारे पास Telecom सब्सक्राइबर्स कितने हैं इंडिया के अंदर में। इकतीस अगस्त 2023 की लेटेस्ट रिपोर्ट है 114.8 करोड़। हमारी आबादी 140 करोड़ की और 114 करोड़ Telecom सब्सक्राइबर्स हैं हमारे पास। आप सोच सकते हैं किसी के पास एक कनेक्शन है, किसी के पास दो कनेक्शन है, कोई एयरटेल भी रखता है, कोई जियो भी रखता है, कोई वोडाफोन आइडिया भी रखता है। तो ऐसे Telecom प्रोवाइडर्स हमारे देश में हैं जो इतनी बड़ी पॉपुलेशन को कैटर कर सकते हैं, और हम दुनिया में दुनिया में शायद सबसे बड़े हैं। एक डेटा के ऊपर नजर डालते हैं hfcl का पूरा डिटेल स्टडी करने से पहले। एयरटेल के जो हमारे एक्टिव सब्सक्राइबर्स हैं 37.5 करोड़ हैं, 5G, 4G, 2G तीनों सर्विसेज यूज करते हैं। बीएसएनएल के 5 करोड़, एमटीएनएल के 0.7 करोड़, जियो के 41.7, मतलब एयरटेल के 37 और जियो के 41.7, वोडाफोन के हैं 19.93। वोडाफोन का शेयर जो अभी बीस रुपए के नीचे मिल रहा है आपको, पेनी स्टॉक लग रहा है, उसके 20 करोड़ यूजर्स हैं। और आने वाले टाइम में अभी इसके पास फोर जी टेक्नोलॉजी है, फाइव जी इसके पास नहीं है, फाइव जी जियो के पास में है और आपके पास में एयरटेल के पास में है। और इन सबको Telecom, इन सभी Telecom कंपनीज को इक्विपमेंट्स प्रोवाइड करने वाली एक कंपनी है जो है hfcl। सोच के देखिए, सभी, सभी को प्रोवाइड करने वाली, आपको विश्वास नहीं होता, सब जाके देखते हैं और चलते हैं स्क्रीनर के ऊपर में, जो बिल्कुल फ्री वेबसाइट है जहां पे आप जाके स्टडी कर सकते हैं। और यहां पे आपको सिर्फ डालना होगा देखिए इसके बारे में पूरी डिटेल आपके सामने आएगी। सबसे पहले चलते हैं कंपनी के क्लाइंट्स के पास में। क्लाइंट्स आपके पास मिलने वाले हैं, पर क्लाइंट से पहले जो इंपॉर्टेंट है, देखिए अभी हम 2024 की बात कर रहे हैं। 2024 में करें क्वार्टर थर्ड में ऑर्डर बुक थी 7,678 करोड़, जो बढ़ के अभी 8,000 करोड़ के पार जा चुकी है। 8,000 करोड़ के ऊपर ये ऑर्डर बुक जा चुकी है। थोड़ा सा पुराना डेटा है, ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे क्लाइंट्स की बात करने की कोशिश करते हैं। जैसे मैंने आपको कहा था, क्लाइंट्स में L and T, Jio, Airtel, Vodafone, BSNL, Globe, Liquid, Alstom, SSCI, Mefel, मतलब ऐसा कोई दिग्गज नहीं जो इसकी बुक्स में बचा नहीं। तो यहां पे एक ऐसी कंपनी जो सभी को प्रोवाइड करती है Telecom सर्विसेज, और ये कंपनी बहुत पुरानी कंपनी है। Himachal Futuristic Communications Limited is a diverse telecom infrastructure enabler with the active interest spanning telecom infra development, system integration and manufacture and supply of high end telecom equipments, optical fibre and optical fibre cable. ये वो धंधा है जिसमें मुकेश अंबानी ने स्ट्रेटेजिकली इन्वेस्ट किया हुआ है। ये कहीं ना कहीं मुकेश अंबानी की एक स्ट्रेटेजिक कंपनी है, इसमें उनका निवेश भी है। ये जानने के लिए हम थोड़ा सा डिटेल स्टडी और करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं, किसी भी तरह की बाइंग सेलिंग एडवाइस नहीं है। बाइंग और सेलिंग सिर्फ आपका डिसीजन होना चाहिए, आपको लेना है या नहीं लेना ये आपकी मर्जी होनी चाहिए। किसी vipul के कहने से कुछ भी नहीं खरीदना, कुछ भी नहीं बेचना, आपकी मर्जी है लीजिए, आपकी मर्जी है बेचिए। HFCL में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, लेटेस्ट टॉप 5 पीएसयू स्टॉक्स जिसको सरकार अपनी इक्विटी बेचना चाहती है, बेचनी पड़ेगी, कंपलसरी है, वो स्टॉक आपको लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए। पिछले एक दिन में 22,000 लोगों ने इसका फायदा उठा लिया। आप भी जाके इस वीडियो को देख लीजिए। और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपके मतलब की आपको मिल जाएंगी। बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो आपके पास होने वाले हैं, जो आपकी वॉचेस में होंगी, जिसको आप स्टडी करना चाहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए ताकि आपको सब डिटेल्स कंप्लीटली मिल सके। तो यहाँ पे इन्वेस्टर के पास चलते हैं। इन्वेस्टर बड़ा ही इंटरेस्टिंग कॉलम है यहाँ पे, ठीक है। इन्वेस्टर से ये पता लग गया कि होने क्या वाला है। प्रमोटर्स के पास में 42% इक्विटी है, अभी 37% के आसपास है। कुछ प्रमोटर ने माल बेचा है, पर ये जो माल बेचा है प्रमोटर्स ने, प्रमोटर्स ने सेल किया है, एफआईएस ने बाय किया है। एफआईएस 2% इक्विटी होल्ड करते रहे, 2% से बढ़ के एफआईएस की इक्विटी हो गई है 8%, इन्होंने 6% स्टेक बढ़ाया है। प्रमोटर 42% से गिर के रह गया 37%, तो मोटा मोटा इसमें से 5% स्टेक सेल हुआ है, उन्होंने 6% बढ़ाया है। जो डीआईएस हैं, डीआईएस पहले नदारत थे, ये भी 4.5% इक्विटी होल्ड कर रहे हैं। पब्लिक थोड़ा थोड़ा माल बेचती जा रही है। पब्लिक को क्या है, पब्लिक को तो पता नहीं है करना क्या है। जैसे भाव बढ़ेगा पब्लिक उसमें से एग्जिट होना स्टार्ट हो जाएगी। यही तो पब्लिक का नेचर है, पब्लिक को पता ही नहीं है डीप डाइव करना है कि नहीं करना। तो आप डीप डाइव कीजिए। एक नजर डालते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर में, हम चलते हैं पब्लिक के अंदर में। पब्लिक में जाके आपको पता लगेगा कि असली खेल कहां पे है। Reliance strategic business ventures limited, आपको मालूम है तेजस में टाटा ने इन्वेस्ट किया था, उसके बाद भाव कहां से कहां चला गया। यही रिलायंस यहां पे इन्वेस्टमेंट करके बैठे रिलायंस वेंचर्स लिमिटेड के थ्रू और रिलायंस स्ट्रेटेजिक बिजनेस वेंचर्स के थ्रू। यहां पे इसको, इसकी इक्विटी है तीन साढ़े तीन परसेंट के आसपास में होल्ड है, और रिलायंस वेंचर्स की जो इक्विटी है वो 1 से 1.5% के आसपास में यहां पे इक्विटी बढ़ाई जा रही है। तो रिलायंस का इसमें इन्वेस्टमेंट है, एक स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट इसने किया हुआ है। और रिलायंस की कहा, कही जाती है कि रिलायंस की एक बी कंपनी है जो Telecom में धमाल मचाने वाली है। और एक कॉन्फ्रेंस में मुकेश अंबानी ने कहा था कि 5G और 7G technology India में इज लाइक अ कामधेनु, मतलब पैसा बरसने वाला है।
ये हर घर घर जाने वाले। 2016 में जब जियो आया था, उसने जो भूचाल मचाया, उसने जो रेवोल्यूशन किया, घर घर में एंटरप्रेन्योर्स खड़े कर दिए, घर घर में यूट्यूबर्स खड़े कर दिए, घर घर में लोगों को कमाने का साधन दे दिया। उससे पहले आपको याद है 2G के टाइम पे जब आप वीडियो देखने की कोशिश करते थे, व्हाट्सएप पे अगर ये वीडियो आती थी उसको डाउनलोड होने में पूरा दिन लगता था अगर साइज बड़ा है, फिर वीडियो को प्ले होने में पूरा दिन लगता था। और आज एक क्लिक के बेसिस पे तो दूर दराज गांव में बैठा हुआ एक गरीब भी वीडियो बना के अपनी जीविका कमा रहा है। बहुत सारे यूट्यूबर्स, बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स आपने देखे हैं जो इस टेक्नोलॉजी का फायदा उठा रहे हैं और उनको गूगल से कमाई हो रही, घर बैठे बैठे वो कमाई कर रहे हैं। And this revolution is all because of the telecom revolution in India. And 5G के साथ साथ में we are heading toward 6G, we are heading toward 7G, and we are the second largest second largest yes mobile phone users in the world and second largest internet consumers in the world. ये समझ लीजिए इसको नंबर वन होने वाले हैं। उन्नीस फरवरी बारह बज के इक्यावन मिनट पे वीडियो शूट हो रही है, आपके पास थोड़ा लेट जाएगी क्योंकि रिकॉर्ड करने में, पब्लिश होने में, एडिट करने में थोड़ा टाइम लगता है। यहाँ पे खेल है क्या? ये वो स्टॉक है जो पिछले साल से मैं कह रहा था साठ सत्तर रुपए के आसपास में इसको लेके बैठ जाओ, इसको लेके बैठ जाओ, इसको लेके बैठ जाओ। मेरी खुद की इन्वेस्टमेंट है इसमें, मेरी है, इसका मतलब ये नहीं कि आप करने वाले हैं। मैं इस वीडियो का पर्पस सिर्फ ये है कि क्या हम HFCL को ये स्टडी कर सकते हैं कि लेने वाला भाव है या बेचने वाला भाव इसमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ये डिसीजन आपका होगा, बट मैं आपकी हेल्प कर रहा हूं। So this is only for education learning purpose about HFCL। तो यहां पे इस स्टॉक के अंदर में अगर आप देखेंगे, मंथली चार्ट मेरे सामने लगा हुआ है, ये काफी दिनों से एक रेंज के अंदर में था। ये स्टॉक पहले, जिन लोगों को नहीं मालूम बता दूं, ये स्टॉक पच्चीस सौ रुपए के आसपास ट्रेड कर चुका है। पच्चीस सौ पचहत्तर रुपए का इसका भाव हुआ करता था किस समय में, उन्नीस सौ दो हजार से पहले पहले, सोच के देखिए, ठीक है। तो ये स्टॉक गिरते गिरते, उस समय इसकी जरूरत नहीं थी, ये पंप एंड डंप का गेम था, बहुत तगड़ा पंप एंड डंप का गेम था। ये स्टॉक आके पांच रुपए के आसपास, दस रुपए के नीचे भी ट्रेड किया, बहुत टाइम तक कंसोलिडेशन किया। उसके बाद 2022 में कुछ वॉल्यूम्स आने स्टार्ट हुए, यहां से स्टॉक ने पच्चीस रुपए के आसपास से बाईस रुपए के आसपास से स्टॉक ने चलना स्टार्ट किया। उसके बाद स्टॉक ने जो जर्नी ट्रेवल की वो एक बहुत ही टाइट जर्नी थी, और ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मैंने इसको जोन को मार्क किया हुआ है। ये जोन साठ सत्तर रुपए के आसपास का जोन है। साठ सत्तर रुपए के बीच में ये देखिए कब से कब तक, 2021 से लेके 2024, मतलब तीन साल इसने लगा दिए। तीन साल की कंसोलिडेशन अब फटती हुई दिखाई दे रही है। और अब यहां पे एक फाइव थर्टीन का ब्रेकआउट, प्राइस मूविंग एवरेज के ऊपर बढ़िया शानदार वॉल्यूम्स। तो ये जो बायर्स थे, ये बायर्स जिन्होंने यहां से उठा के यहां लेके गए थे, पब्लिक के हवाले छोड़ दिया था, पब्लिक कुछ कर नहीं पाई। अब दोबारा से 5G, 6G, 7G की बातें हो रही है, तो यहां पे HFCL की बात ना करें तो हमारी बेमानी होगी, हमें करना चाहिए। तो यहां पे अब ये जो मूव है मुझे बहुत ही सस्टेन्ड मूव दिखाई दे रही है। अस्सी रुपए का ब्रेकआउट बहुत ही शानदार था। अस्सी के बाद मेरा जो टारगेट था कम से कम नब्बे से सौ रुपए का टारगेट था, और ये मेरा टारगेट नहीं है, टीटीसी का था। अब यहां के ऊपर में सौ रुपए, hundred rupees becomes my stop loss and I will ride this stock. मैं इस स्टॉक को अभी भी राइड करना चाहूंगा क्योंकि एक सौ एक सौ रुपए को पार कर चुका है, सौ रुपए का छोटा सा स्टॉप लॉस है, मैं इसको राइड करूंगा। टारगेट्स क्या हो सकते हैं? टारगेट्स दो तरह से निकालेंगे, एक टारगेट रहेगा हमारा फिबोनाची, दूसरा टारगेट रहेगा trend trading calculator. Trend trading calculator के लिए आपको मेरी वेबसाइट के ऊपर जाना होगा, टीटीसी एक्सेस होगा सिर्फ मेरी वेबसाइट के ऊपर में। यहाँ पे जब हम लॉगिन कर लेते हैं तो जब टीटीसी के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे सिर्फ आपको जो डालना है H F C L, H F C और डालते आ जाएगा क्लिकिंग गो। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही क्लियर है, ये स्टॉक जब साठ सत्तर रुपए की रेंज से निकला तो मेरा टारगेट क्या था, नब्बे से सौ रुपए। आज यहाँ पे this is a breakout and breakdown level, सौ रुपए के ऊपर में मेरे जो टारगेट्स हैं एक सौ दस, एक सौ इक्कीस, एक सौ बत्तीस। कुछ लोग कहते हैं यार आप बढ़ने के बाद स्टॉक बताते हो, जी नहीं, ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स मौजूद हैं जो चलने से पहले आपको बताए गए। तो ये स्टॉक मैंने ट्रेडिंग रूम में डिस्कस किया था, जो लोग मेरे साथ लाइव बैठ के ट्रेडिंग करते हैं वहां पे एक साल पहले से डिस्कस कर रहा हूँ स्टॉक को। आज भी मेरा फेवरेट स्टॉक है और मुझे लगता है आज भी स्टॉक के अंदर बहुत पोटेंशियल है। मुझे लगता है टेलीकॉम हिंदुस्तान में बहुत ही बड़ा एक्चुअल में काम देने की तरह ट्रीट होने वाला है, बहुत ही शानदार जर्नी इसकी होने वाली है। तो ये तो बहुत स्विंग ट्रेडिंग के टारगेट्स है, जर्नी बहुत ऊंची है। जर्नी कहां तक जा सकती है इसको देखने के लिए एक बार के लिए चल पड़ते हैं हम चार्ट के ऊपर में। और अभी एक सौ छह रुपए सत्तर पैसे बात करते हैं तो एक सौ पांच सत्तर से एक सौ छह सत्तर तो हो गया है। इसके टारगेट्स सौ रुपए के ऊपर 96 का जो हर्डल था, 96 के बाद में पहला टारगेट आता है वन फोर्टी वन रुपीज का, सुपर 41%, मतलब ऑलमोस्ट 40% के आसपास की रिटर्न यहाँ पे आ रही है। सेकंड टारगेट है 214 का, थर्ड है 288, 361, 434 and sky is the limit. एक टाइम पे ये स्टॉक पच्चीस सौ रुपए हुआ करता था, जिस समय जिस समय हिंदुस्तान में टेलीकॉम यूजर्स नहीं थे, जिस समय आपकी जो आउटगोइंग थी दस रुपए, पंद्रह रुपए, बीस रुपए का रेट हुआ करता था, इनकमिंग के भी दस दस रुपए लगते थे। हर किसी के घर में फोन नहीं था, एमटीएनएल का फोन किसी किसी के घर में हुआ करता था। उस समय हम फाइव जी, टू जी की बातें भी नहीं कर रहे थे, है ना। तो खाली एक क्वार्टर की बेड के फोन होते थे, वो भी किसी किसी के पास में, अगर आपको याद हो तो बड़े मोटे मोटे फोन होते थे वायरलेस की तरह से, वो भी किसी किसी के पास में, जिसके पास होते थे बड़ा अमीर दिखाई देता था, स्टेटस सिंबल था। आज टेलीफोन स्टेटस सिंबल नहीं है, आज मोबाइल फोन सबके घर में है। आज अगर आईफोन की बात करें, सैमसंग की बात करें, जो बहुत अल्ट्रा फोन्स बना रहे हैं, एक एक डेढ़ डेढ़ लाख रुपए के फोन बेच रहे हैं, सब मेड इन इंडिया फोन्स हैं। तो यहाँ पे इंडिया के अंदर में टेलीकॉम एक रेवोल्यूशन है, होगा और और बड़ा होने वाला। तो मेरे हिसाब से hfcl को मिस करना बेवकूफी होगी, मैं इसको मिस नहीं करना चाहता हूं, बाकी मर्जी आपकी है। टारगेट्स आपके सामने, स्टॉप लॉस आपके सामने, तो स्टॉप लॉस को 96 के आसपास रखो, सौ नहीं रखा 96 रखो, फिबोनाची कहती है। तो अगर सौ एक सौ छह के आसपास में है और 96 रखना है तो भाई 10 पॉइंट का ही तो एसएल है। अगर किसी के बस के दस रुपए का एसएल लगाना नहीं है तो सब बेकार है। दोस्तों तीन दिन पहले एक वीडियो बनाई थी मैंने ऊर्जा ग्लोबल और सालासर के लिए कि भैया एक में लोअर सर्किट लग रहा है, एक में अपर सर्किट लग रहा है। सालासर को लेकर लोग बहुत परेशान हैं, इसके ऊपर मैंने कहा था भैया एक रेंज आने वाली है, उस वीडियो को जाके जरूर देखना, इस रेंज के अंदर शायद बॉटम आउट करने की कोशिश करेगा। ये दोनों स्टॉक्स की रेंज मैंने डिस्कस की थी और आज की एक नजर अगर डालने की कोशिश करते हैं सालासर के ऊपर में, तो शायद आपको समझ में आएगा ये वही रेंज है जहां पे स्टॉक आज अपर सर्किट में दिखाई दे रहा है। ये एग्जैक्ट वही रेंज है जो मैंने आपको उस वीडियो में डिस्कस की थी। Go and check out the video कि भाई बाजार इस रेंज में आएगा और यहीं से बाजार ऊपर घूमने की कोशिश करेगा। तो आज का स्टॉक पांच परसेंट ऊपर बढ़ा हुआ है, इसने एग्जैक्टली उस रेंज को आज टच करने की कोशिश की है। मुझे नहीं पता कहां तक जाएगा, आप जाके वीडियो पहले पूरा देख लेना। और बात करते हैं एक झलक ऊर्जा ग्लोबल की।
मैं ये स्टॉक्स इस वीडियो में क्यों डिस्कस कर रहा हूं, क्योंकि कहीं ना कहीं जिम्मेदारी बनती है। ऊर्जा ग्लोबल स्टॉक अभी भी थोड़ा सा नेगेटिव है, बट एग्जैक्टली अगर देखेंगे तो ये भी उसी जोन के अंदर में जो जोन मार्क किया उस जोन में एंटर कर चुका है। अब यहां हम देखेंगे कि क्या यहां बाइंग इनिशिएट होती है। अगर यहां से इनिशिएट हुई बाइंग तो शायद इसका यू टर्न वापस स्टार्ट हो जाएगा, नहीं हुआ तो पच्चीस रुपए का स्टॉप लॉस है, इसके नीचे हम निकल जाएंगे। दोस्तों किसी भी स्टॉक को ट्रेड करने के लिए आपके पास में एक परफेक्ट स्टॉप लॉस होना चाहिए, एक स्टडी होनी चाहिए, एक ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन होना चाहिए। अगर ट्रेंड पता है तो बाजार कहीं भी लेके जाया जा सकता है, अगर आपको ट्रेंड नहीं पता तो आप जो भी ट्रेड करेंगे गलत होने वाला है। तो सबसे पहले अगर आप बाजार में नए हैं और नए हैं या पुराने हैं, लॉस खा रहे हैं, तो सबसे पहले आपका जो फोकस होना चाहिए, जो टाइम की इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, वो ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने में होनी चाहिए। अगर आपको ट्रेंड आइडेंटिफाई नहीं करना आता तो मैं आपको बता देता हूं, मैं आपकी छोटी सी हेल्प में कर देता हूं। ट्रेंड तीन तरह के होते हैं, जहां पे price higher high higher low बना के जाता है तो उसको कहते हैं हम अप ट्रेंड। दूसरा होता है जब कोई भी प्राइस किसी भी टाइम फ्रेम में lower high lower low formation करता है, इसको हम कहते हैं डाउन ट्रेंड। जब प्राइस एक रेंज में फंस जाता है, इसको हम कहते हैं नो ट्रेंड या साइडवेज मार्केट। ये ट्रेड करने के लिए बहुत बेस्ट मार्केट होती है, ये इन्वेस्टमेंट करने के लिए बहुत बेस्ट मार्केट होती है, ये प्रॉफिट बुक करने के लिए बेस्ट टाइम फ्रेम होता है। ये टाइम फ्रेम एक मिनट पे भी हो सकता है, ये टाइम फ्रेम एक घंटे पे भी हो सकता है, ये टाइम फ्रेम आपका एक दिन, एक महीना, एक हफ्ता भी हो सकता है। जैसी इन्वेस्टमेंट, जैसी ट्रेडिंग आप कर रहे हैं, हर टाइम फ्रेम पे स्टॉक के ट्रेंड को पहले आइडेंटिफाई कीजिए। अगर आपने ट्रेंड आइडेंटिफाई कर लिया है, आप यहां एंटर हो गए तो ये आपका स्टॉप लॉस है, आप यहां एंटर हुए तो ये आपका स्टॉप लॉस है, आप शॉर्ट कर रहे हैं, आप यहां एंटर हुए हैं तो ये आपका स्टॉप लॉस है, यहां एंटर हुए हैं तो यहां स्टॉप लॉस है। ट्रेंड ढूंढिए। ऐसी मार्केट के अंदर में आप बॉटम पे खरीद सकते हैं, बॉटम के छोटा सा नीचे स्टॉप लॉस लाके ये टारगेट हो सकता है। यहां शॉर्ट करते हैं तो ये छोटा सा ऊपर एक स्टॉप लॉस हो सकता है, यहां पे टारगेट। अब आप कहेंगे स्टॉप लॉस क्यों? स्टॉप लॉस जरूरी है भाई। स्टॉप लॉस बिल्कुल उस हेलमेट की तरह से है जहां पे आपको बाइक तो चलानी आती है, पर अगर गिरे तो सबसे पहले सर फटने से बचेगा स्टॉप लॉस से। तो stop loss is very important. अगर आप स्टॉप लॉस से डरते हैं, आपको बाजार में अपने अकाउंट बंद कर देने चाहिए, स्टॉक मार्केट से आपको चले जाना चाहिए, बाजार आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। हो सकता है थोड़ा सा रूड साउंड कर रहा हूं ये बात कहते हुए, बट सच है तो कड़वा है। दोस्तों इसी इंफॉर्मेशन के साथ में मैं आपसे विदा चाहूंगा, किसी और वीडियो की तैयारी करता हूं, तब तक के लिए आप hfcl को स्टडी करने की तैयारी कीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, नए हैं चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को हिट कीजिए, क्योंकि जो भी कंटेंट मिलेगा आपको, जो कंटेंट मिलेगा आपको मिलेगा यहाँ real scalper vipul के ऊपर में, जबरदस्त कंटेंट, लेटेस्ट कंटेंट सब आपके लिए। Thank you so much for watching this video, take care, bye bye, जय हिंद।